जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय मां chanderbadni। मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel में आप सभी का अपना हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है और मां भगवती जगत जननी का आशीर्वाद आप सभी के जीवन में बना रहे, यही मां भगवती के चरणों में हमारी करबद्ध प्रार्थना है। तो मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel के माध्यम से आपको मासिक राशिफल, साप्ताहिक राशिफल और ग्रहों संबंधित जानकारियां आपको समय समय पर अवगत कराई जाती है। तो इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे कि 15 फरवरी से लेके 12 मार्च तक जो है गुरु और शुक्र की यह युति जो है मीन राशि में रहने वाली है। तो यह युति कैसे होगी और अन्य जो है राशि परिवर्तन जो ग्रह करेंगे उन पे भी चर्चा करेंगे। तो वीडियो में आप अंतिम तक बने रहें और अपने इष्ट मित्रों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें। तो जो भी पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाना न भूलें ताकि आगे आने वाली वीडियो समय समय अनुसार आप तक पहुंच सके। तो बात करेंगे कि 15 फरवरी से लेकर 12 मार्च तक जो है गुरु और शुक्र की यह युति मीन राशि में रहने वाली है और इस समय ग्रह गोचर में गुरु पाप कर्तरी योग से में है जो है पीड़ित रहेंगे। गुरु जो है पाप कर्तरी योग से पीड़ित हो रहे हैं। तो गुरु के ठीक पीछे शनि भी जो है कुंभ राशि में है, वहीं उनके आगे राहु जो है वह मेष राशि में विराजमान है, तो विराजमान रहेंगे। तो इस पे हम विस्तार से आज चर्चा करते हैं। तो वैदिक ज्योतिष में गुरु और शुक्र जो है दोनों को ही शुभ ग्रह की संज्ञा प्राप्त है। ऐसे में दोनों का महत्व जो है बेहद अधिक हो जाता है। गुरु जहां देवताओं के आचार्य हैं, वहीं जो है शुक्र जो है वह दैत्यों के आचार्य हैं। तो लगभग 12 साल बाद गुरु जो है, गुरु देव गुरु बृहस्पति जो है मीन राशि में होते हैं और उसी मीन राशि में शुक्र भी उच्च के होते हैं। तो ऐसे में जब शुक्र, जब शुक्र मीन राशि में गुरु के साथ युति बनाते हैं, युति करते हैं, तो ये स्थिति एक दशक के बाद जो है बनती है। यह युति जो है बहुत समय बाद बनती है, जो कि देश पर व्यापक असर डालती है। तो गुरु जो है अपनी राशि में विराजमान होकर के हंस राजयोग, वहीं शुक्र उच्च राशि में विराजमान होकर के मालव्य राजयोग का निर्माण करते हैं। जो भी जातक गुरु शुक्र की इस युति में जन्म लेता है तो वह गुणी होता है, वेद पाठी होता है और वेद पाठी होने के साथ साहित्य और कला में भी निपुण होता है। तो 15 फरवरी से लेकर के 12 मार्च तक जो है गुरु और शुक्र की यह युति जो है मीन राशि में रहने वाली है। तो इस समय है ग्रह गोचर में गुरु पाप कर्तरी योग में पीड़ित हैं और गुरु के ठीक पीछे शनि कुंभ राशि में है, वहीं उनके ठीक आगे राहु जो है मेष राशि में विराजमान है।
तो शुक्र गुरु की यह युति केतु, यह जो युति है, यह युति केतु के षटाष्टक योग का भी निर्माण कर रही है। इस योग के कारण अशुभ प्रभाव भी प्रकट होते हुए दिख रहे हैं। ऐसे में यह समझना अति आवश्यक है कि इस युति के, यह जो युति बन रही है, इस युति के कहीं देश पर नकारात्मक असर तो नहीं होगा। शुक्र के इस गोचर से मनुष्य में काम वासना की वृद्धि होगी और इस समय मनुष्य किसी भी तरह से अपने सुखों की पूर्ति के लिए सुखों की पूर्ति करने का प्रयास कर दे करेगा। राहु की ओर गति करते हुए शुक्र के कारण मर्यादाएं तार तार होने का डर मंडरा रहा है इस समय, और इस समय देश दुनिया में किसी महिला राजनेता के साथ कुछ गलत भी हो सकता है या किसी बड़े पद पर आसीन महिला की हत्या तक भी हो सकती है। इस समय ऐसा प्रतीत हो रहा है कि किसी बड़े धर्मगुरु या आचार्य की जो है काली करतूत देश दुनिया के सामने भी आ जा सकती है। शुक्र के द्वादश शनि होने से होने के कारण न्यायप्रिय शनि महिलाओं के खिलाफ हो रहे हैं और अत्याचार को एक्सपोज करेंगे और किसी बड़े कांड का खुलासा भी हो सकता है। शुक्र के केतु, शुक्र से केतु जो है अष्टम होने के कारण इस समय महिलाओं के खिलाफ अपराध, महिलाओं के खिलाफ जो है अपराध की संख्या में बढ़ोतरी होने की संभावना दिखाई दे रही है और महिलाओं के द्वारा किए जा रहे आंदोलन में इस समय तेजी भी आ सकती है। जीव कारक गुरु के पीड़ित होने के कारण जन सुनवाई में भी देरी होगी और शुक्र गुरु की यह युति देश की महिला अधिकार, महिला अधिकारों की बहस को एक नई दिशा देने वाली प्रतीत हो रही है। तो यह जो है गुरु और शुक्र की युति जो बन रही है, तो यह देश के लिए बहुत ही बड़ा परिवर्तन कर सकती है। तो आप जरूर हमारे इस वीडियो को देखें और अपने इष्ट मित्रों के साथ जरूर शेयर करें। आज का वीडियो हम यहीं पे समाप्त करते हैं। पुनः अगले वीडियो में आपसे मिलेंगे एक नए विशेष नई जानकारी के साथ में। तो हमारे वीडियो को आप अपने इष्ट मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। पुनः दूसरे वीडियो में किसी नए विषय पे आपसे मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए जय श्री राधे, जय माता दी, हर हर महादेव।